आज के वीडियो में आप सीखिएगा कि आप डॉक्यूमेंट को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, कैसे आप अनऑथराइज्ड पर्सन से अपने डॉक्यूमेंट को, अपने वर्ड के फाइल को, अपने एक्सेल के फाइल को या फिर अपनी पावर पॉइंट के फाइल को कैसे प्रोटेक्ट करते हैं। वैसे इसके बहुत सारे स्टेप्स, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन आज जो मैं आपको दिखाऊंगा ये बहुत सिंपल तरीका है और बहुत लंबा चौड़ा स्टेप नहीं है। बहुत ही इजी वे में आपको बताने की कोशिश करूंगा। अगर आप जानते हैं तो बहुत अच्छी बात, दूसरों को शेयर कर दें, और अगर आप नहीं जानते हैं तो डेफिनेटली आज आप कुछ नया सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले एम एस वर्ड को ओपन कर लेते हैं। एम एस वर्ड आपके सामने है। इसमें मान लेते हैं आपने कोई डॉक्यूमेंट तैयार किया, आपका बहुत इंपॉर्टेंट फाइल है और समटाइम्स आपको बहुत इसको प्रोटेक्ट के रखने की ज़रूरत पड़ती है ताकि आपका जो डेटा है वो डिस्टर्ब ना हो जाए, डेटा को कोई स्टील ना करे, डेटा आपका कॉपी ना कर सके, इसलिए इसको जो है प्रोटेक्ट करना चाहिए। ठीक है, अगर आप अपने पर्सनल कंप्यूटर में भी हैं तो भी आ, आ, बेहतर है कि आप इसको प्रोटेक्ट करके रखें। चलें, तो मान लेते हैं इस पर हम कुछ टाइप कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल माई डॉक्यूमेंट ही मैं लिखता हूँ यहाँ पे। ठीक है, अब ये जो माई डॉक्यूमेंट लिखा, तो इसके अलावा आपके पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट फाइल हो सकती है। इसको सेव करना, आप देखिएगा कितना इजी स्टेप में है। ऐसे तो प्रोटेक्शन की इसकी बहुत सारे इसके तरीके हैं, लेकिन आपको जो मैं दिखा रहा हूँ, जैसे आप फाइल सेव करते हैं ना, उसी तरीके से सेव ही ऑप्शन में आपका ये प्रोटेक्शन अवेलेबल है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, कर्सर को आप देखिए, इस पर मूव क्लिक किया हमने और सेव एज ऑप्शन पे जाएंगे। सेव एज ऑप्शन पे जाने के बाद हम डेस्कटॉप में फाइल को रखते हैं ताकि ओपन करने में आसानी हो। उसके बाद यहाँ पे फाइल का नाम चेंज करते हैं, मान लें मान लेते हैं हम इसमें डेटा डाल देते हैं। और यहाँ देखिए मेन जो प्रोटेक्शन है यहाँ से है। ये टूल्स आप देख रहे हैं यहाँ पे ना, इस टूल्स पे क्लिक करेंगे। टूल्स पे क्लिक करने के बाद जनरल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जनरल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको पासवर्ड मांगेगा। तो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे वन टू थ्री हमने पासवर्ड डाला, ठीक है। उसके बाद फिर हमने यहाँ पे वन टू थ्री पासवर्ड डाल दिया, दो बार हमने डाला। अब फिर से ये पासवर्ड मांगेगा तो हम यहाँ पे फिर वही सेम पासवर्ड, ठीक है, और यहाँ पर फिर सेम पासवर्ड यहाँ डाल देते हैं। ओके, इस तरीके से आपका पासवर्ड यहाँ पर डाला गया और इसको हम सेव कर देंगे। तो अभी आपका फाइल जो है, ये एम एस वर्ड का जो डॉक्यूमेंट फाइल है, ये आपका सेव हो गया। चलिए इसे हम क्लोज भी कर देते हैं। क्लोज हो गया। देखिए हमने डेस्कटॉप में इसको सेव करके रखा था deta डॉट डेटा फाइल के नाम से, ठीक है। अब इसको अगर आप ओपन करना चाहते हैं, आपका तो आइकन दिखेगा, फाइल भी दिखेगा। अगर आप, आप ओपन करना चाहते हैं तो आप ओपन करने जैसे करेंगे तो आपको यहाँ पासवर्ड मांगेगा। तो देखा आपने कितना सिंपल स्टेप था जो मैंने आपको यहाँ पे बताया, कितना सिंपल स्टेप था। इस तरीके से आप देखिएगा कि जैसे यहाँ पासवर्ड डालेंगे तो फिर उसके बाद दोबारा पासवर्ड मांगा यहाँ पे। इस तरीके से पासवर्ड जब हम डालते हैं तो हमारा डॉक्यूमेंट जो है ये ओपन हो जाता है। तो this is a very simple method to protect your document. Same आप इसी तरीके से एक्सेल में भी कर सकते हैं।
एक्सेल में भी आप करके देखें, एक्सेल में कुछ नया स्टेप नहीं है, सिंपल आप एक यहाँ पे कुछ भी आप टाइप करें, ठीक है। और फॉर एग्जांपल अब आपको इसको क्या करना है, सेव करना है पासवर्ड के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे जाएंगे, सेव एज में जाएंगे, एक्सेल वर्क यहाँ पे करेंगे क्लिक, और फिर यहाँ पे हम इसको डेस्कटॉप में ले लेंगे। डेस्कटॉप में लेने के बाद यहाँ पे हम टूल्स में जाएंगे और टूल्स में जाने के बाद जनरल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे वन टू थ्री हम या कुछ और पासवर्ड डालते हैं, इस बार हम थ्री टू वन डालते हैं इसका, फिर यहाँ पे थ्री टू वन, उसके बाद इंटर प्रेस करेंगे तो फिर से एक बार ये मांगेगा three two one three two one. तो ये आपका जो है डॉक्यूमेंट एक्सेल का जो स्प्रेडशीट है ये प्रोटेक्ट हो गया। इसको क्लोज कर दिया हमने, इसको भी क्लोज कर दिया। ये देखिए आपका एक्सेल शीट यहाँ पे आ गया बुक के नाम से। तो इसको हम डबल क्लिक करके ओपन करेंगे तो आपसे फिर यहाँ पासवर्ड मांगेगा। तो देखिए यहाँ पे थ्री टू वन डालिए, उसके बाद थ्री टू वन जो पासवर्ड रहेगा आपको उसको डालिए, तो आपका जो डॉक्यूमेंट प्रोटेक्ट हो, हो चुका है यहाँ पे। तो इनकेस अगर आप ऑफिस में काम करते हैं और अपने पर्सनल सिस्टम में काम करते हैं तो भी आप इसको पासवर्ड डाल के रखिए, बेहतर है कि आपका फाइल सेफ रहेगा। आप अगर आप चाहते हैं आपका प्रेजेंटेशन आपका बना हुआ है तो पावर पॉइंट में भी आप सेम कर सकते हैं, सेम चीज़ सेम प्रोसेस वहाँ पे है। यहाँ पे हम गए और यहाँ पे क्लिक किया हमने, सेव एज किया, पावर पॉइंट में डेस्कटॉप में हमने रखा भी, ठीक है। फाइल का नाम सेम रहने देते हैं। यहाँ पे टूल्स देखिए, यहाँ टूल्स पे जनरल ऑप्शन पे है, पासवर्ड सेम आ गया जैसा आपका MS वर्ड में था। तो वन टू थ्री यहाँ पे हमने डाला, फिर वन टू थ्री हमने डाल दिया, ठीक है। इस तरीके से ओके कर दिया। वंस मोर एक बार आपको डालना पड़ेगा, एक बार और वन टू थ्री और उसके बाद वन टू थ्री, ठीक है। इस तरीके से हम आपको तीनों चीज़ करके दिखा, तीनों सॉफ्टवेयर का यूज़ करके हमने आपको दिखाया। अब इसको हम सबको क्लोज कर दे। देखिए आपके सामने पावर पॉइंट का भी आ गया, एक्सेल का भी आ गया और वर्ड का भी वर्ड का भी आ गया। पावर पॉइंट को भी चेक कर लेते हैं एक बार। देखिए यहाँ पे पासवर्ड यहाँ पे डिमांड कर दिया, तो वन टू थ्री आपने डाला, वन टू थ्री आपने डाला। तो देखा आपने कितना सिंपल स्टेप है। आपको फाइल मेनू में जाना है या फिर यहाँ पे इस आइकन पे क्लिक करना है, जहाँ पे सेव एज होगा सेव एज पे जाना, याद रखें आप सेव एज पे जाएंगे और यहाँ पे जो टूल्स होगा उस पर क्लिक करेंगे। टूल्स के अंदर जो आपका जनरल ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएगा। तो स्टेप बाय स्टेप इसको आप करिए, कर सकते हैं और कीजिए और अपनी डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट कीजिए। होप कि आपको ये वीडियो समझ में आया। दूसरों को भी शेयर कर दीजिए। अगर फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को देख रहे हैं तो मेरा हौसला अफजाई करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।